हेलो दोस्तो दे ग्रेट स्पेर्स अन्बोक्सिंग चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तो आज हम आपके लिए लाएं हैं TVS Victor New Model गाड़ी के इंजन वाल सेट की अन्बोक्सिंग दोस्तो ये BS3, BS4 मोडल का इंजन वाल सेट है जो आज हम आपको अन्बोक्स करके दिखाने वाले हैं दोस्तो ये वाल सेट किट है जो आज हम आपको अन्बोक्स करके दिखाने वाले हैं ये TVS की तरफ से ओरिजिनल वाल सेट किट है तो चलिए बिना किसी देरी किये हुए आपको इस wall set को अन्बोक्स करके दिखाते हैं तो दोस्तो box को open करते ही हमको ये engine wall set kit देखने को मिल जाती है तो चलिए इस packet को भी हम आपको open करके दिखा देते हैं दोस्तों इस किट में आपको इंजन WAL के सबया बोल गल चाहर आपको किलड़ सेट किट गड़Frís स्प्रिंग देखने को मिल जाती हैं जिसमें कि आपको इस में कुलच स्क्रेन वगरा और इसके लॉग वगरा देखने को मिलते हैं तो मेरो को लग रहा है खाली आपकी विक्टर फॉम मॉडल में अपको य इंजनवाल Inn किट को ओपन करके दिखा देते हैं और अंदर से आपको क्या-क्या content देखने को मिलता है और कितनी quantity में आपको इनके content देखने को मिलते हैं तो चलिए बिना किसी देरी की हुए आपको एक-एक करके सबी चीजों को दिखाते हैं तो ये दोस्तों ये हम unbox कर रहे हैं तो दोस्तों अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल पे spare parts की unboxing वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं जिससे कि आपको parts के बारे में पूरी जानकारी रहती है कि कौन सा parts आपको market में कित्ते रूपे का दिखने को मिल जाता है तो दोस्तों ये engine wall set को हमने unbox कर दिया है और इसके अंदर से हमको काफी सारे contents दिखने को मिल जाते हैं तो ये पूरी दोस्तों wall set kit है जो हमको इससे पहले ऐसी wall set kit मैंने इससे पहले और किसी गाड़ी में नहीं देखी है जितने content आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं चलिए सबसे पहले आपको wall spring दिखा देते हैं दोस्तों आपको total तीन wall spring इसमें देखने को मिलती है दोस्तों इससे पहले मैंने जितनी भी गाड़ियों के engine wall देखे हैं मेरे को सबसे अनोखा wall यही देखने को मिल रहा है क्योंकि इसमें आपको पूरी kit देखने को मिलती है और मेरे को लगता है कि company वालों को इसी तरह की kit provide करवानी चाहिए ताकि mystery भाई जो mechanic भाई रहते हैं कभी fitting करते वक्त कोई भी spare parts घुम हो जाता है तो ऐसे चोटे मोटे spare parts मिलते नहीं है आसानी से तो अगर kit company वाले provide करवाएंगे तो mechanic भाईयों को भी आसानी रहेगी अगर कोई सामान घुम हो जाता है तो kit लाके डाल दिये फुरसत हो गए और service भी जादा मिलने वाली है क्योंकि इसमें सब engine के parts नए हो जाने वाले हैं तो बेशक्सी बात है कि service भी गाड़ी की बढ़ने वाली है तो दोस्तो ये कुछ wall locks भी देखने को आपको मिल जाते हैं जो धूनने से नहीं मिलते हैं अगर घुम जाते हैं तो लेकिन company वालोंने बहुत सही काम किया है कि इन्होंने wall lock भी provide करवाए हैं दोस्तो ये wall seal है आपको total 3 wall seal इसमें देखने को मिल जाती हैं कुछ इस तरह की wall seal है जो आपको इसकी देखने को मिल जाते हैं तो इसकी wall seal अलगी रहती है जो company वालोंने provide करवाई है बहुत अच्छा काम किया है ताकि wall fitting करते वक्त अगर wall seal नहीं मिलती है तो काफी समस्या का सामना करना पड़ता है तो company वालोंने इस चीज का भी ध्यान दिया है और wall seal भी provide करवाई है बात करते हैं दोस्तो इस wall की तो दोस्तो यह main content engine wall ही है जो आपको देखने को मिलता है तो तीन engine wall आपको इसमें company वालों की तरफ से देखने को मिलते हैं जो कुछ इस तरह के आपक देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तो यह थे बज़ टीवी एस विक्टर न्यू मोडल के engine wall set जो हमने आपको आज अन्बोक्स करके दिखाए हैं चली दोस्तों इसके part number पर आ जाते हैं और इसकी price पर आ जाते हैं कितने का आपको इंजन वाल सेट देखने को मिल जाता है दोस दोस्तों अगर इसकी price की बात करें तो एक हजार अठाइस रुपे की आपको यह engine wall kit देखने को मिल जाती है दोस्तों यह पूरी kit है और kit के हिसाब से इसकी price बहुरती कम देखने को मिल जाती है क्योंकि mechanic भाईयों से अगर सामान को जाता है तो यह चोटे मोटे item मिलते नही है और company वालों ने यह wall kit प्रोवाइड करवागे बहुत अच्छा काम किया है thank you दूस्तों